Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के साथ साथ मेरा जो डेली मॉर्निंग का रूटीन है lunch box प्रिपेयर करना, वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि मैं किस तरह से lunch box प्रिपेयर करती हूँ। ठीक है, तो आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू और मटर की सब्ज़ी, जो कि एक नए अंदाज़ में बना रही हूँ, नए स्टाइल में। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। पराठे बना रही हूँ, kurkuri bhindi और Aalu matar ka pulav. विंटर सीज़न है इसलिए मैं ज़्यादातर मटर हर चीज़ में यूज़ करती हूँ। तो चलिए जल्दी से मैं आपको बता दूँ कि ये जो मैं प्रिपरेशन कर रही हूँ ये किस तरह से करूँगी। सबसे पहले तो मैं ले रही हूँ आलू। लगभग मैंने हाफ़ के जी आलू लिए हैं। इसको नए आलू लिए हैं मैंने, तो इसको इस तरह से आराम से छिल रही हूँ। इस तरह छुरी को आलू पे आप घुमाते जाइएगा, अपने आप छिलके निकल जाएंगे। तो मैंने ये आलूओं को छील लिया है। छिलके मैं इसे क्लीन वॉश कर लूँगी और छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी। ये देखिए, बिल्कुल इसी साइज़ के। साथ में मैंने ले लिए हैं एक कटोरी मटर। ये जो सब्ज़ी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये थोड़ी अलग यूनिक स्टाइल में मैंने बनाई है, तो आप इसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। इसे बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एक टीस्पून ज़ीरा, एक टीस्पून बड़ी सौंफ, एक टीस्पून धनिया, सूखी धनिया और चार लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च। ये ले लीजिए। इनको अच्छी तरह से आप रोस्ट कर लीजिए। जैसे ये रोस्ट हो जाए इसको हमें मिक्सर ग्राइंडर में पीस के इसका पाउडर बना लेना है। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह से पाउडर बना लीजिए। अब मैं ले रही हूँ कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने ये तेल डाल दिया है। तड़के के लिए मैं डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून काली राई के दाने और कुछ कड़ी पत्तियाँ। जैसे ही ये तड़का रेडी हो जाए आप इसमें डाल दीजिए जो कट हमने आलू काट के रखे हुए हैं और इसे अच्छी तरह से फ्राई करिए कुछ देर तक के चम्मच से इस तरह हिलाते हुए। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ लगभग हाफ़ टी स्पून हींग और जो मटर हमने लिए थे एक कटोरी वो डाल दीजिए। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। लगभग एक मिनट तक के भूनने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा अदरक का टुकड़ा मैंने लिया है, उसको अच्छी तरह से क्रश कर लेंगे। साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर लिया है, वन टीस्पून लाल तीखी मिर्च ली है और वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च ली है। ठीक है, पूरा तीखा मिर्च नहीं लेना है। साथ ही में दो हरी मिर्च लिए हैं मैंने, इसको छोटा-छोटा कट कर लिया है और स्वाद अनुसार नमक डाल लीजिए।
मैंने दो टीस्पून नमक डाला है। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और भूनिए लगभग दो से तीन मिनट तक के। जब तक कि ये भुने नहीं जाएगा, इसमें मसाले का फ्लेवर जो है वो अपने आलू और मटर में ऐड नहीं होगा। अब ये मैं डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून काला नमक, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून आमचूर पाउडर और हाफ़ टी स्पून कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को अच्छे से क्रश कर लिया मैंने बिल्कुल पाउडर के जैसा, फिर मैं डाल रही हूँ। इन सबको डालने के बाद भी आपको अच्छे से चलाते हुए इसे भूनना है लगभग एक मिनट और फिर ढक्कन से ढक के रख दीजिए थोड़ी देर के लिए ताकि हमारे जो आलू है बिल्कुल अच्छी तरह से गल जाए। गैस के फ्लेम को लो ही रखना है और लगभग पाँच मिनट तक के ढक्कन से ढककर हमें इस सब्ज़ी को पकाना है। इस सब्ज़ी में पानी बिल्कुल नहीं ऐड करना है। अगर आप चाहो तो तेल थोड़ा ज़्यादा रख सकते हो क्योंकि पानी डालने से इसके जो फ्लेवर्स है वो उतना उभर के नहीं आएँगे। ठीक है, पाँच मिनट बाद जब हम ढक्कन खोलेंगे तो इसमें हमें वो मसाला डाल देना है जो हमने भून कर मिक्सर में पीस कर बनाया था। वो मसाला डालने के बाद भी हमें चलाकर लगभग आधा से एक मिनट भूनना है। उसके बाद हमने जो कटी हुई धनिया है वो थोड़ा इसमें डाल दिया है गार्निशिंग के लिए और ये सब्ज़ी हमारी रेडी हो चुकी है। इस पॉइंट पे मैं गैस का फ्लेम बंद कर दे रही हूँ। सब्ज़ी हमारी रेडी हो गई है। अब मैं इसको रख रही हूँ साइड में और रेडी करने जा रही हूँ अपनी kurkuri bhindi. इस kurkuri bhindi बनाने के लिए सबसे पहले तो मैंने भिंडी को अच्छी तरह से क्लीन वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद सूखे कपड़े से इसे अच्छी तरह से पोंछ लीजिए आप कॉटन के कपड़े से। इसको भिंडी अगर गीली रहेंगी तो फिर काटते वक्त आपको बहुत स्टिकीनेस महसूस होगा, आप इसको इजीली काट नहीं पाएंगे। ठीक है, तो ये देखिए मैंने भिंडी को पहले तो बीच से कट कर लिया है। उसके बाद मैं इसके जो बीज का पोर्शन है, ये बीज, इसे मैं निकाल रही हूँ। इसे हम इसलिए निकालते हैं फ्रेंड्स क्योंकि जो भिंडी में ये बीज होती है, बीज का पोर्शन होता है, यही स्टिकी होता है। अगर हम इसे नहीं निकालेंगे तो भिंडी हमारी कुरकुरी नहीं बनेगी, स्टिकीनेस रहेगा और टेस्ट भी उतना अच्छा नहीं आएगा। तो इसे आप ज़रूर निकालिएगा। उसके बाद ये देखिए इस तरह से मैं इसे लंबा लंबा कट कर दे रही हूँ। आप चाहो तो kurkuri bhindi को इस तरह से लंबा लंबा भी बना सकते हो, इतना अच्छा लगता है काफ़ी। और चाहो तो इस तरह से इसे दो पोर्शन में भी कट कर सकते हो। तो ये भिंडी काफ़ी लंबी है तो मैं इसे दो पोर्शन में कट कर ले रही हूँ ताकि इजीली फ्राई कर सके। kurkuri bhindi में सबसे ज़्यादा मेहनत इसी चीज़ में है फ्रेंड्स, पेशेंस चाहिए भिंडी कट करने में। बाकी का प्रोसीजर तो बिल्कुल ही आसान है। अगर आप भिंडी कट कर ले रहे हो तो फिर बाकी के प्रोसीजर में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। लेकिन ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अगर आपने कभी ट्राई नहीं किया है तो kurkuri bhindi एक बार तो ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आएगा और ख़ासकर मटर के pulav के साथ। तो चलिए जल्द से हम kurkuri bhindi का मसाला रेडी कर लेते हैं। इसके लिए मैं ले रही हूँ।
हाफ टी स्पून हल्दी, वन टेबल स्पून तीखी लाल मिर्च और वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च। ये मैं ले रही हूँ कोरिएंडर पाउडर, सूखी धनिया का पाउडर एक चम्मच, और ये मैंने लिया है आमचूर powder half teaspoon, half teaspoon garam masala powder ले रही हूँ और ये हाफ टी स्पून अजवाइन। इसके बाद मैं डालूँगी इसमें चावल का आटा टू टेबल स्पून और साथ ही में हम डाल लेंगे फोर टेबल स्पून बेसन। इन सबको मिक्स करना है अच्छे से। ये देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लीजिए इस पाउडर को। इसे हम kurkuri bhindi में यूज़ करेंगे। अब ये जो मसाला हमने रेडी किया है इसे हम डालेंगे भिंडी जो हमने कट करके रखे हुए हैं, इसमें डाल के अच्छे से मिक्स करिएगा फ्रेंड्स। आप चाहो तो थोड़ा-थोड़ा मसाला डाल के भी मिक्स कर सकते हो या फिर इस तरह से पूरा मसाला एक साथ डाल लीजिए और हाथ से अच्छी तरह से पूरी भिंडी में मिक्स कर लीजिएगा। और याद रखिएगा फ्रेंड्स, इस मोमेंट पे हमें अभी नमक नहीं डालना है। नमक हम फ्राई करने से जस्ट पहले डालेंगे। अगर आप पहले से नमक डाल लेंगे तो ये भिंडी जो है पानी छोड़ देगा, गीला हो जाएगा, फिर आपकी भिंडी कुरकुरी नहीं बनेगी। ये मैं डाल रही हूँ लेमन जूस, नींबू का रस। एक नींबू का रस काफ़ी है। अगर आपको ज़्यादा खट्टापन चाहिए तो आप ज़्यादा डाल सकते हो, बट हमने आमचूर पाउडर डाला है तो एक नींबू का रस काफ़ी है। वो डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स करके रख दीजिए। आप चाहो तो फ़ौरन नमक डाल के इस मोमेंट पे फ्राई कर सकते हो या थोड़ी देर रखने के बाद भी फ्राई कर सकते हो। मैं फ़ौरन फ्राई कर रही हूँ। ये देखिए मैंने इसमें थोड़ा सा अलग ले लिया है। अब मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। नमक डालने के बाद कढ़ाई में जो तेल डाला है वो जब पूरी तरह से गर्म हो जाए उस मोमेंट पे भिंडी डालिएगा। और ये तेल प्रॉपर गर्म हो गया है तो ये देखिए मैं इसमें भिंडी डाल रही हूँ। बिल्कुल इतना गर्म चाहिए तेल कि भिंडी डालते थे ही ये अच्छी तरह से फ्राई होने लगे, क्योंकि अगर तेल गर्म नहीं होगा और आप पहले ही भिंडी डाल देंगे तो फिर भिंडी में कुरकुरापन नहीं आएगा। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट फ्राई हो रहे हैं। फ्रेंड्स मैं फिर बोल रही हूँ, अगर आपने kurkuri bhindi को आलू मटर के pulav के साथ नहीं कभी खाया है तो एक बार ज़रूर ट्राई करिए। इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही यम लगता है। अगर आप एक बार खाएंगे तो आप हमेशा आलू मटर के pulav के साथ kurkuri bhindi ज़रूर बनाएंगे। इसे हमें फुल फ्लेम पर ही फ्राई करना है पूरा भिंडी को। कहीं पर भी फ्लेम को मीडियम या सिम नहीं करिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो भिंडी में कुरकुरापन नहीं आएगा। अब भिंडी बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई हो गई है तो मैं इसे निकाल रही हूँ तेल से। ये देखिए फ्रेंड्स कितनी यम दिख रही है ना, खाने में उससे भी ज़्यादा यमी है। अब मैं रेडी करने जा रही हूँ अपना Paratha, जो कि हम आलू और matar ki sabji के साथ खाने वाले हैं। ये मैंने सिंपल सा एक डो रेडी किया है गेहूं के आटे का, थोड़ा सा इसमें नमक डालकर, और मैं इसका अभी Paratha बनाने जा रही हूँ।
मैं बहुत ही सिंपल Paratha बनाती हूँ, ज़्यादा कुछ नहीं, बट मेरे जो घर में है सबको थोड़ा सा तीखापन पराठे में पसंद है, इसलिए मैं पराठे में थोड़ी सी लाल मिर्च डालती हूँ और पराठे को मैं पूरी तरह से घी में बनाती हूँ, ऑयल में बिल्कुल भी यूज़ नहीं करती। ये देखिए मैं इस तरह से गोल बेल लेती हूँ पहले इसको, उसके बाद थोड़ा सा घी डालती हूँ इसमें, इसको अच्छी तरह से रोटी पर फैला लेती हूँ, साथ में डालती हूँ थोड़ी सी लाल मिर्च। लाल मिर्च डालने से पराठे में थोड़ा सा टेस्ट भी अच्छा आ जाता है, साथ में इसका स्वाद भी थोड़ा अच्छा लगता है। और मेरे घर में ये इसी तरह से सबको पसंद है, इसलिए मैं जब भी lunch box रेडी करती हूँ तो स्पेशली ये Paratha ज़रूर बनाती हूँ। और मैं स्क्वायर शेप में हमेशा Paratha बनाती हूँ, आप चाहो तो रेक्टेंगल। वैसे तो पराठे कई शेप के बनते हैं, पर मैं प्रेफर करती हूँ स्क्वायर शेप, मुझे वही पसंद है। उसके बाद इस तरह से हम इसे बेल लेंगे। पराठे को मैं एकदम से ही पतला नहीं बेलती हूँ, थोड़ा सा इसमें मोटापन रहने देती हूँ, क्योंकि जब अच्छे से हम इसे फ्राई करते हैं घी में तो ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और अगर जब हम एकदम पतला ही बेल लेते हैं और टिफ़िन में इसे लेते हैं तो थोड़े समय बाद ये थोड़ा सा कड़क हार्ड हो जाता है, इसलिए मैं इसे थोड़ा सा मोटा रखती हूँ। उसके बाद मैं इसे घी में पूरी तरह से तैयार करती हूँ पराठे को, इस तरह से। ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से Paratha फूलता भी है जब थोड़ा मोटा होता है, और घी में इस तरह से थोड़ा थोड़ा घी डाल के तो बिल्कुल परफेक्ट दोनों साइड से रेडी हो जाता है। इसको अच्छी तरह से दोनों साइड से फ्राई कर लूँगी मैं, और ये बिल्कुल परफेक्ट पराठे रेडी हो गए हैं lunch box के लिए। अब मैं जा रही हूँ अपना lunch box पैक करने के लिए। ये देखिए फ्रेंड्स, जब मैं भिंडी को टिफ़िन में डाल रही हूँ तो किस तरह से भिंडी के कुरकुरेपन की आवाज़ आ रही है उसमें से। ये बिल्कुल अच्छी तरह से परफेक्ट kurkuri bhindi बनी है फ्रेंड्स, इसे आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। और अब ये मैं जा रही हूँ अपने पराठे पैक करने के लिए। ये मैंने पैक किए हैं चार पराठे। पराठे हम आलू और मटर की सब्ज़ी के साथ खाने वाले हैं। और ये मैं pulav पैक करने जा रही हूँ। सॉरी फ्रेंड्स, मैंने इस वीडियो में आपके साथ ये pulav की रेसिपी शेयर नहीं की है क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा बन रहा था। इसके लिए मैं एक अलग वीडियो अपलोड करने वाली हूँ, वो वीडियो ज़रूर चेक कर लीजिएगा इस आलू और मटर के pulav का। ये विंटर में मेरे घर में ज़रूर बनता है, सबको बहुत पसंद है और बहुत यम भी लगता है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत जल्द मैं इसका भी वीडियो अपलोड करूँगी। ये देखिए मैंने pulav को भी टिफ़िन में भर लिया है। अब मैं जा रही हूँ सब्ज़ी को पैक करने के लिए।
साथ ही में मैं कुछ सैलेड जो है वो पैक कर रही हूँ, क्योंकि मेरे घर में बिना सैलेड के कोई lunch नहीं करता। इनफैक्ट डिनर में भी सैलेड, lunch में भी सैलेड ज़रूर चाहिए होता है। तो सैलेड में मैंने मूली, ककड़ी, टमाटर और लेमन नींबू लिए हैं। और ये देखिए हमारा lunch box बिल्कुल पैक हो चुका है। kurkuri bhindi, आलू मटर की सब्ज़ी, Paratha, आलू मटर का pulav और सैलेड, है ना बिल्कुल यम lunch. अब इसे अच्छी तरह से पैक कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। Follow for more videos friend. Thank you for watching. Bye.